हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपके चैनल HSL Technical Support पे स्वागत है। और आज हम बात करेंगे पीएम किसान क्रेडिट कार्ड से लेकर उसकी लिमिट के बारे में और कौन कौन एलिजिबल है। अगर कम जमीन है तो भी आप किसान क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं, या फिर आपके बहुत सारे सवाल हैं जैसे बकरी पालन, मत्स्य पालन करते हैं वो भी किसान क्रेडिट कार्ड ले सकता है, या कम भूमि है और ये किसान क्रेडिट कार्ड जो आपको लोन मिलने वाला है 1,60,000, वो कब तक मिलेगा, कितने दिनों के अंदर किसान क्रेडिट कार्ड उसका लोन आपको बैंक के द्वारा प्रोवाइड कराया जाएगा। इन सारे सवाल है, बहुत सारे सवाल है, इन सारे सवालों का जवाब इस वीडियो के अंदर दूंगा मैं। वीडियो आपको कंप्लीटली देखना है। वीडियो आप कंप्लीटली देखोगे तो सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, अलग अलग वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। इसी वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा पीएम किसान क्रेडिट कार्ड योजना के लिए आप अप्लाई कैसे करें, जो किसान क्रेडिट कार्ड केसीसी है उसके लिए अप्लाई कैसे करें और उसका कितना आपको लोन मिलने वाला है और किस किस फसल पे आपको लोन मिलने वाला है। यानी सारे सवाल इसी वीडियो के अंदर हम क्लियर कर देंगे। आपके डिस्क्रिप्शन में मैंने सारे सवाल रख दिए हैं, उन सवालों के उत्तर इस वीडियो के अंदर हैं। तो आपको पहले डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना है, उस डिस्क्रिप्शन में आपको सारे सवाल दिख जाएंगे, उन्हीं सवालों का जवाब इस वीडियो के अंदर है। तो वीडियो आपको कंप्लीटली देखना है ताकि आपको इन्फॉर्मेशन सारी मिल जाए और किसान भाइयों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि उनको मदद मिले, वो अलग अलग भटकने की जरूरत नहीं है इसी वीडियो के अंदर। अब जैसे कि बहुत सारे हैं कि हमने किसान सम्मान निधि योजना के अंदर अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो अब कर सकते हैं क्या, तो इन्हीं सारे सवालों का, बहुत सारे सवाल है, मैं अभी बताऊंगा तो बहुत वीडियो लंबा हो जाएगा, तो इस कारण से इन्हीं सारे सवाल है ना, उनको सभी का मैं इसी वीडियो के अंदर आंसर दूंगा। अगर वीडियो आपको पसंद नहीं आए तो डिसलाइक करके जा सकते हैं और कमेंट में अपना जो भी आपकी जो प्रतिक्रिया है वो मुझे लिख के जरूर जाइए। पर वीडियो को कंप्लीटली देखना है, उसके बाद में ही आपको बताना है कि वीडियो कैसा लगा। वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, अलग अलग वीडियो देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि हम कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन यहाँ प्रोवाइड कराते हैं। और गवर्नमेंट स्कीम से रिलेटेड वीडियो अगर देखना है तो इसी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं बिना टाइम गंवाए, आइए।
तो चलो दोस्तों, हम आगे कंप्यूटर स्क्रीन पे बात कर लेते हैं PM Kisan KCC limit, Kisan credit card, प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड योजना। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में जितने भी किसान लाभार्थी हैं सभी को प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ दिया जाएगा। प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड योजना के तहत इन किसानों को बिना किसी गारंटी के लाखों रुपए का लोन देने का उद्देश्य सरकार के द्वारा बनाया गया है। क्या आप भी एक किसान हैं? क्या आपको भी प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ लेना है? तो प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड योजना, तो इस वीडियो के अंदर हम कंप्लीटली आपको APPLY ONLINE APPLY कैसे आवेदन करना है और कितना आपको लिमिट मिलने वाला वो भी बताएंगे। वीडियो कंप्लीटली देखें। प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड की शुरुआत हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा की गई है। सरकार के द्वारा देश के सभी किसानों को क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ दिया जाएगा। देश के सभी छोटे बड़े लघु सीमांत किसानों किसान क्रेडिट कार्ड योजना के तहत लाखों रुपए का लोन बहुत कम ब्याज दरों पर प्राप्त कर सकते हैं। किसान क्रेडिट कार्ड योजना के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यमों से आवेदन करने की सुविधा उपलब्ध है, जिसमें ऊपर हम बताया आगे बात करेंगे, जिसमें हम आगे बात करेंगे PM KCC online apply, PM KCC credit card online apply. प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड योजना में सबसे बड़ा बदलाव कुछ ही दिनों पहले कर दिया गया है। जैसा कि आप सभी को पता होगा, प्रधानमंत्री किसान किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत जितने भी लाभार्थी किसान हैं सभी को प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड योजना का नाम लाभ दिया जाएगा, जिसके लिए हाल ही में पीएम किसान पोर्टल पर एक आवेदन फॉर्म यानी केसीसी एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है, जिसे ऑफलाइन भरकर बैंकों में जमा कराना था। पीएम केसीसी फॉर्म को भरकर जमा कराने से किसानों बैंकों के द्वारा पीएम केसीसी कार्ड चौदह दिनों के भीतर ही उपलब्ध कराया जाता था, मतलब चौदह दिनों के भीतर आपको उपलब्ध कराया जाता था। तो अब बताते हैं आगे। लेकिन अभी सबसे बड़ी खुशी की बात है कि PM KCC online apply करने की सुविधा शुरू कर दी गई है। ऑनलाइन अप्लाई करने की सुविधा शुरू कर दी गई है, यानी कि जो भी किसान बैंक नहीं जाना चाहते ऑनलाइन के माध्यम से पीएम केसीसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो कैसे करना अभी बताएंगे। ऑनलाइन पीएम केसीसी एप्लीकेशन कैसे करना है इसकी प्रक्रिया भी हम आगे से विस्तार से बताएंगे। PM KCC online process, PM KCC online apply तो स्टार्ट कर दी गई है, लेकिन इसमें एक शर्त भी रखा गया है। अब अभी PM KCC online apply केवल कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से ही किया जा सकता है। किसान खुद से पीएम केसीसी के लिए आवेदन नहीं कर सकते, मतलब सीएससी के माध्यम से आप आवेदन करा सकते हैं। जिन किसानों को PM KCC online apply करना है तो उन्हें अपने नज़दीकी कॉमन सर्विस सेंटर पर जाना होगा। तो अब आपको अपने पीएम केसीसी के लिए ऑनलाइन आवेदन तो स्टार्ट हो गई है, लेकिन आवेदन केवल कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से ही किया जा सकता है। अगर आगे हम PM KCC online apply के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे, इसके बाद सीएससी के माध्यम से ऑनलाइन कैसे आवेदन करते हैं इसकी प्रक्रिया भी जानेंगे। <clears throat> तो वीडियो को कंप्लीटली देखिए, आपको अलग अलग वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। इसी वीडियो के अंदर मैं सारी इन्फॉर्मेशन दे दूंगा और इतनी इन्फॉर्मेशन आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगी। PM KCC guideline, PM KCC scheme apply. प्रधानमंत्री किसान निधि योजना के सभी लाभार्थियों केसीसी स्कीम के लिए पात्र हैं। जिन किसानों का आधार कार्ड वेरीफाइड है उनको पीएम केसीसी यानी किसान का किस्त मिल रहा है, वह किसान केसीसी स्कीम का फॉर्म बैंक में जमा करा सकते हैं। किसान को बिना किसी गारंटी के किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम के तहत एक लाख साठ हज़ार का लोन दिया जा सकता है, बिना किसी गारंटी के। और गारंटी देते हो तो और भी ज़्यादा लोन ले सकते हो, अभी बताऊंगा मैं। पीएम केसीसी योजना दो हज़ार बीस आम बजट में किसानों के कल्याण के लिए सोलह सूत्री एक एक्शन प्लान मोदी सरकार के द्वारा पेश किया गया, जिसमें एक अहम बिंदु किसान सम्मान निधि योजना के लाभार्थियों पर दिया जाए गया था। इस अहम बिंदु के मुताबिक प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत जितने भी लाभार्थी किसान हैं सभी को किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम का लाभ दिया जाएगा। किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम का लाभ प्राप्त कर सभी ये सभी किसान बिना किसी गारंटी के एक लाख साठ हजार तक का लोन ले पाएंगे। इसके ऊपर उन्हें ब्याज बहुत कम देना पड़ेगा। सरकार ने अपनी घोषणा में बताया कि पहले चरण में 9.5 करोड़ किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड योजना के साथ जोड़ा जाएगा और उसके बाद में 14.5 करोड़ में से जितने भी किसान बचे हुए हैं लगभग 5 करोड़ किसानों को दूसरे चरण में जोड़ा जाएगा।
तो आगे बात कर लेते हैं, वीडियो को कंप्लीटली देखिए। सरकार ने अपनी घोषणा में बताया कि पहले चरण में 9.5 करोड़, ये तो मैंने आपको बता दिया, यानी सीधे शब्दों में कहने का अर्थ यही हुआ कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ उस सभी अभी जो किसान ले रहे हैं, जिनको किस्त का रकम मिल रहा है, वह पूरी तरह से किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम के लिए पात्र माने गए हैं। महत्वपूर्ण बिंदु है केसीसी स्कीम के। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लाभा लाभार्थियों को सबसे पहले लाभ, जो किसान प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के पात्र लाभार्थी हैं उनको सरकार के द्वारा सबसे पहले लाभ दिया जाएगा। किसान क्रेडिट कार्ड योजना के बहुत सारे फायदे हो सकते हैं। किसानों को बिना किसी गारंटी के लोन दिया जा सकता है। पीएम किसान गाइडलाइन के बदौलत अब किसान बहुत ही आसानी से बैंकों में जाकर किसान क्रेडिट कार्ड योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। किसान क्रेडिट कार्ड योजना के तहत किसानों को अब एक लाख साठ हज़ार बहुत कम ब्याज दरों पर दिया जाएगा। अगर पीएम किसान केसीसी फॉर्म के लेकर बैंक में जाएंगे तो आवेदन करते हैं तो बैंक मैनेजर भी आपको कोई बहाना नहीं बना पाएगा, मतलब कोई भी बहाना नहीं चलेगा, आपको लोन मिलेगा ही मिलेगा केसीसी कार्ड पे। किसान क्रेडिट कार्ड योजना के लाभ, इसके लाभ देख लेते हैं अपन क्या क्या बेनिफिट है। जिस प्रकार से प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना योजना देश की सबसे बड़ी योजना बनी, प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड भी इसके बाजू बाजू ही रहने वाला है। देश में लगभग किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ दिया जाएगा। किसान क्रेडिट कार्ड के द्वारा किसानों को सस्ते दरों पर लोन ले सकेंगे और इससे आसान किस्तों में बैंकों को चुका सकेंगे। किसान क्रेडिट कार्ड केसीसी के द्वारा किसानों को कनाल भूमि पर एक लाख सॉरी बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार तक लोन दिया आसानी से दिया जा सकता है, मतलब कनाल भूमि पर। आपको पता ही है, ये ध्यान रखना। अगर किसी किसी किसान को एक लाख साठ हज़ार से भी ज़्यादा लोन की जरूरत है तो वो के केसीसी एप्लीकेशन फॉर्म में आपके अपने ज़मीन के दस्तावेज भी दे सकते हैं और उसकी उससे जिनसे उनको और ज़्यादा लोन बैंकों के द्वारा मुहैया कराया जा सकेगा। मतलब उनको एक लाख साठ हज़ार से ज़्यादा लोन की जरूरत है तो अपने ज़मीन के दस्तावेज दे सकते हैं और वो ज़्यादा लोन बैंकों से ले सकते हैं। ये भी आपको एक बेनिफिट मिलने वाला है। अब नेक्स्ट करते हैं जिनकी बंजर भूमि है बारह हज़ार पंद्रह हज़ार ऐसे ही ले सकते हैं। किसान क्रेडिट कार्ड योजना के अंतर्गत किसानों को चार फीसदी से कम ब्याज दरों पर लोन दिया जाएगा। बहुत बड़ी बात तो यह है कि अब किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम के अंतर्गत पशुपालन और मत्स्य पालन के लिए भी लोन की सुविधा उपलब्ध है। तो इसका वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो वहां से जाके देख सकते हैं। केंद्र सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के सभी लाभार्थियों को किसान क्रेडिट कार्ड योजना के अंतर्गत लाभ दिया जाएगा। और भी बहुत सारे फायदे हैं। तो पीएम किसान के लाभार्थी पीएम किसान केसी योजना क्रेडिट कार्ड मिलने पर दिया जाएगा। तो इसकी ऑनलाइन प्रोसेस क्या है? अगर आप भी कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से केसीसी के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो या अगर आप एक कॉमन सर्विस सेंटर संचालक है तो किसान का आवेदन प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड योजना के अंतर्गत करना चाहते हैं तो इसकी प्रक्रिया आपको हम नीचे देने जा रहे हैं। पीएम सीएससी के माध्यम से PM KCC online apply कैसे करें, <clears throat> तो इसकी प्रोसेस मैं बता देता हूं आपको। वीडियो कंप्लीटली देखना है, अंत में वीडियो में बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है आपको। सीएससी के माध्यम से हाल ही में एक न्यूज लेटर जारी किया गया जिसमें एक बयान दिया गया है जो इस प्रकार है। किसान क्रेडिट कार्ड के लिए सीएससी माध्यम से होगा किसानों का नामांकन। कृषि मंत्रालय ने सरकार के ई गवर्नेंस सेवा प्रदाता सीएससी एसपीवी में किसान क्रेडिट कार्ड के लिए पात्र किसानों के पंजीकरण को फास्ट ट्रैक करने के लिए शुरू किया है, जिस सहयोग के साथ लगभग तीन पॉइंट पैंसठ लाख कॉमन सर्विस सेंटर इच्छुक और पात्र किसानों को केसीसी के लिए नामांकित करेंगे, जो उन्हें खेती के साथ गैर कृषि गतिविधियों के लिए भी ऋण सहायता प्रदान करता है। CSC e governance India limited कृषि मंत्रालय द्वारा केसीसी के लिए पात्र किसानों को पंजीकृत करने के लिए अधिकृत किया गया है। अंत वर्तमान में देश भर में छह पॉइंट सड़सठ करोड़ किसानों का केसीसी प्रदान किए गए हैं। सरकार ने पीएम किसान योजना के तहत पंजीकृत सभी नौ पॉइंट सात करोड़ किसानों को केसीसी का लाभ देने का फैसला किया है। जाहिर है कि 50 प्रतिशत किसानों के पास केसीसी के तहत संस्थागत ऋण तक पहुंच नहीं है। पूरे देश में सभी किसानों को संस्थागत ऋण की सुविधा देने के लिए सरकार ने पीएम किसान योजना के सभी लाभार्थियों को कवर करने के लिए <clears throat> तो इस योजना का शुभारंभ किया है। कि विवरण है पीएम किसान पोर्टल के माध्यम से प्राप्त किया जाएगा। या ग्रामीण स्तर पर उद्यमी फसल और संबंध में गतिविधियों के केसीसी अन्य विवरण दर्ज करेंगे। विवरण प्रस्तुत करने के पीएलई किसानों के रसीद का एक प्रिंट आउट प्रदान करेंगे। वैली इस योजना के प्रति किसान तीस रुपये ले सकता है। तो अब आपको ये भी बता पता चल गया कि सीएससी के पीएम किसान स्टार्ट हो गई चुकी है। और हम बात करते हैं सीएससी कैसे आवेदन करते हैं, सीएससी में पीएम किसान के लिए केसीसी के लिए आवेदन कैसे करते हैं, तो अभी इसके बारे में बताएं। सरकार के द्वारा सीएससी के माध्यम से पीएम केसीसी के लिए आवेदन करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है, जिसके लिए सीएससी को एक आधिकारिक पोर्टल दिया गया है। इस आधिकारिक पोर्टल और कॉमन सर्विस सेंटर संचालक सीएससी आईडी पासवर्ड बदौलत लॉगिन करके प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लाभार्थियों को किसान रजिस्ट्रेशन पीएम केसीसी के स्कीम के अंतर्गत कर सकता है। तो इस वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो PM KCC portal login, CSC PM KCC apply. CSC के माध्यम से किसान क्रेडिट कार्ड बनाने के लिए common service centre operator CSC valid होना चाहिए और आपका सीएससी स्टेटस एक्टिव यानी कि चालू होना चाहिए। अगर आपके पास सीएससी आईडी है तो आप केसीसी के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन प्रोसेस अभी बता रहे हैं आपको, तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया वेबसाइट का, डायरेक्ट इस वेबसाइट पर पहुंच जाना है। सबसे पहले आपको सीएससी पोर्टल पर जाना होगा, तो ये वेबसाइट आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी और ऐसा पोर्टल है, इस पर आ जाना है। तो अब क्या करना है आपको, इस पोर्टल पर पहुंचने के बाद में आपको यहाँ पे दे रखा है और लॉगिन डिजिटल, यहाँ पर सबसे ऊपर मौजूद option login with digital service contact click करें। देखो ऊपर ही ऊपर डिजिटल लिखा हुआ है, अभी मैं बताऊंगा। तो वहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप वहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने देखो ऐसा रहेगा, login with digital service connectivity, इस पर आपको क्लिक करना है। अब आपको आगे एक नया पेज खुलकर आएगा जहाँ पर आपको अपनी C S C I D और पासवर्ड लॉगिन करना है। तो ये भी देख लेते हैं। अब आपको सी एस सी I D और पासवर्ड डालना है। यहाँ पे सी एस सी I D और पासवर्ड डालने के बाद में लॉगिन हो जाना है। फिर यहाँ अलाउ मांगेगा तो अलाउ कर देना है। देखिए लॉगिन करते ही आपको C S C I D PM Kisan portal पर ऑथोराइजेशन के लिए अलाउ करते हैं, जैसे नीचे दिखाई दे रहा है अलाउ यानी येस कर देना है। यहाँ पे यहाँ पे येस कर देना है। इसके बाद में आप इस पोर्टल पे लॉगिन हो जाओगे।
अलाउ करते ही आप C S C S C P M K C C portal login हो जाएगा, जिसके बाद आपको किसान का P M K C C online apply कर सकेंगे। C S C P M K C C portal पर आपको बहुत सारी जानकारी देखने को मिलेगी, जिसमें पीएम केसीसी स्कीम के बारे में बहुत जानकारी आप प्राप्त कर सकेंगे। P K C C card apply करने के लिए आपको अप्लाई न्यू केसीसी पे क्लिक करना होगा, जैसा कि नीचे दिखाया गया, मतलब अप्लाई न्यू केसीसी पे आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे देख लीजिए, ये रहा अप्लाई न्यू केसीसी, इस पर आपको क्लिक करना होगा। अप्लाई न्यू केसीसी पे क्लिक करते ही आपके सामने एक नया पेज खुलकर आ जाएगा, जिसमें आपको आधार का संख्या दर्ज करना होगा बोला जाएगा। तो कुछ इसी प्रकार है। तो यहाँ पे किसान की आधार संख्या दर्ज करनी है। ध्यान दें, यहाँ आपको ऐसे लाभार्थी का आधार संख्या दर्ज करना होगा जो पीएम किसान के अंतर्गत किस्तें का पैसा प्राप्त कर रहा है, यानी केवल पीएम किसान लाभार्थी को का ही रजिस्ट्रेशन सीएससी के माध्यम से पीएम केसीसी के अंतर्गत किया जा सकता है। तो यहाँ पर आपको आधार संख्या दर्ज करनी है और आगे मैं बताऊंगा लिमिट आपको, तो इस वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो कंप्लीटली देखें। आधार संख्या दर्ज करते ही आपके कुछ सही रहा तो आपके PM KCC online application खुलकर आ जाएगा, जो इस प्रकार है। मतलब आधार संख्या आपकी सही है और आप बराबर किस्तें ले रहे हैं तो आपके सामने ये फॉर्म खुल के आ जाएगा। इस फॉर्म को आपको सही से बेसिक जानकारी है, तो बेसिक जानकारी आप भर सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर इसका कंप्लीटली वीडियो देखना है तो मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं इसका वीडियो बना दूंगा कैसे अप्लाई करते हैं। बाकी इसमें बेसिक नॉलेज है, आप भर सकते हो। मैं लिमिट भी बताऊंगा आगे, वीडियो के साथ बने रहिए। और वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, किसान भाइयों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसको वीडियो को शेयर करना है। देखो ये फॉर्म है, इसको भर देना है आपको। इस फॉर्म को किसान की लगभग जानकारी पीएम किसान डेटाबेस से ली जाती है। कॉमन सर्विस सेंटर संचालक सीएससी वैली को बस इस किसान की खेती और फसल की जानकारी दर्ज करनी होती है। किसान की सभी जानकारियां दर्ज करने के बाद में फॉर्म को सबमिट करना होता है। फॉर्म सबमिट करने पर पहले सीएससी के वॉलेट से चौदह कुछ पैसे का भुगतान कॉमन सर्विस सेंटर संचालक के द्वारा किया जाता है। तो नीचे दिखाया गया, मतलब आपको इसमें कॉमन सर्विस सेंटर द्वारा चौदह रुपये का इसमें टोकन कटता है, तो वो काटना होता है और आप किसान से तीस रुपये ले सकते हो। अब आगे नेक्स्ट बात करते हैं, तो इसकी रसीद भी आपको लेनी है। किसान क्रेडिट कार्ड सीएससी के माध्यम से अप्लाई करने पर तीस रुपये का शुल्क कॉमन सर्विस सेंटर संचालक को देना होता है। जैसा कि शुल्क का भुगतान किया जाता है तो किसान का रजिस्ट्रेशन फीस पीएम केसीसी के लिए आवेदन हो जाता है और ये रिसिप्ट है, तो ये रजिस्ट्रेशन स्लिप निकलती है, ये आपको किसान को दे देनी है। कॉमन सर्विस सेंटर संचालक को इस रजिस्ट्रेशन प्रिंट कर संबंधित किसान को उक्त देना होता है, ताकि आप भविष्य में पीएम केसीसी रजिस्ट्रेशन स्लिप से ऊपर एप्लीकेशन आईडी लिखी होती है, जिसके बदौलत कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से भविष्य में उसके आवेदन की स्थिति जांच जा सकती है। तो आपने प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड योजना से संबंधित लगभग सारी जानकारियां प्राप्त कर ली है। किसानों के मन में एक सवाल हमेशा रहता है कि उन्हें किसान क्रेडिट कार्ड केसीसी के तहत कितना लोन देना दिया जाएगा। तो ये आपको बता देता हूं मैं अभी कितना बैंकों द्वारा किसान बैंकों द्वारा किसान क्रेडिट कार्ड दी जाएगी, इसकी लिमिट भी क्या होगी, तो इसके बारे में जानेंगे Kisan Credit Card Limit के बारे में। तो चलिए हम जान लेते हैं Kisan credit card limit. PM Kisan credit card के तहत किसानों को बैंकों के द्वारा पीएम केसीसी लिमिट उपलब्ध करवाई जाती है। तो चूंकि अब सभी किसानों का खाता अलग अलग बैंकों में होगा, जिस वजह से किसानों को Kisan credit card PM KCC limit के तहत रकम भी अलग अलग दी जाती है। यानी किसान क्रेडिट कार्ड का लिमिट pm KCC Limit किसान के पास जितनी भी ज़मीन है और उस ज़मीन पर किस प्रकार के फसल की खेती करते हैं तो इस पर निर्भर करता है। तो चलिए PM Kisan credit card limit के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त कर लेते हैं, उदाहरण से समझते हैं। तो उदाहरण से समझते हैं, मान लेते हैं कि आपके पास एक एकड़ ज़मीन है और उस ज़मीन पर आप धान की खेती करते हो, तो इस हिसाब से आपको पचास हज़ार छह सौ सत्रह PM KCC Limit मिल सकती है धान की खेती करने पर। अगर आपकी खरीफ की फसल के अंतर्गत एक एकड़ ज़मीन का पर पक्का मक्का की खेती करते हो तो आपको तेईस हज़ार एक सौ सत्तर रुपये तक केसीसी लिमिट मिल सकती है। यह मैं एक एकड़ की बता रहा हूँ, आप अपने हिसाब से इंटू कर लीजिए और बाकी मैं बताऊंगा अभी। खरीफ की फसल के लिए किसान क्रेडिट कार्ड लिमिट क्या है, चलिए सारणी के माध्यम से समझते हैं। मैं आपको कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन दूंगा, अलग अलग वीडियो की देखने की जरूरत ही नहीं है, इसी वीडियो के साथ बने रहिए। और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। धान की खेती की केसीसी लिमिट पचास हज़ार एक छह सौ सत्रह, मक्का के ऊपर किसान PM Kisan KCC Limit तेईस हज़ार एक सौ सत्तर, ज्वार की खेती पर तेईस हज़ार चौपन की किसान लिमिट और बाजरा पर सत्ताईस हज़ार तीन सौ छियालीस, सोयाबीन पर तेईस हज़ार सौ, मूंगफली पर चौंतीस हज़ार अड़सठ, अरहर पर चालीस हज़ार तीन सौ इक्यावन, उड़द की खेती पर बीस हज़ार आठ सौ तेईस और मूंग की खेती पर बीस हज़ार एक सौ छियानवे। ये आपको किसान क्रेडिट कार्ड पर लिमिट मिलने वाली है। ये चलिए, ये तो खरीफ की फसल थी। तो अब आपके सामने खरीफ की फसल की पर एक एकड़ ज़मीन में किसान क्रेडिट कार्ड लिमिट के बारे में जानकारी प्राप्त कर ली है, प्राप्त की है। अगर आपके पास आपकी ज़मीन एक एकड़ से ज़्यादा है तो बैंकों के द्वारा आपको ज़्यादा लोन दिया जाएगा। तो सारणी के हमने हमने दी है वह केवल एक एकड़ के लिए है, ये सारणी एक एकड़ के लिए है। तो आगे बात करते हैं रबी की फसल के लिए किसान क्रेडिट कार्ड लिमिट। तो अब जानेंगे अपन रबी की फसल के लिए। अगर आपके पास एक एकड़ ज़मीन की रबी की खेती करते हो तो इसके तहत आप भी तहत आपको भी अलग अलग फसल की खेती के ऊपर अलग अलग किसान क्रेडिट कार्ड की लिमिट दी जाएगी। तो इसके ऊपर हम नीचे विस्तार से बात करेंगे। तो चलिए विस्तार से हम बता देते हैं आपको। अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है और आप किस स्टेट से वीडियो को देख रहे हैं तो कमेंट करके जुड़ जाना है और वीडियो को लाइक करना है और किसानों भाइयों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि उनको पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिल सके। रबी की फसल के लिए किसान क्रेडिट कार्ड लिमिट गेहूं की खेती के लिए आपको मिलेंगे छियालीस हज़ार पाँच सौ इक्यासी तक किसान क्रेडिट कार्ड की लिमिट दी जा सकती है। जौ की खेती पर सैंतीस हज़ार छः सौ छियासठ, चना की खेती पर उनतीस हज़ार पाँच सौ बत्तीस और मटर की खेती के लिए अट्ठाईस हज़ार नौ सौ चौहत्तर, गेहूँ राई और सरसों के लिए पैंतीस हज़ार एक सौ इक्यावन, मसूर के लिए इकतीस हज़ार छः सौ पैंतीस, अलसी के लिए इक्कीस हज़ार छः सौ सोलह, सूरजमुखी के लिए सैंतीस हज़ार नौ सौ दस और ये यहाँ पे बरमौसम के लिए बरमौसम के लिए तीस हज़ार तक का लोन मिल सकता है आपको किसान क्रेडिट कार्ड। तो अब तक आपने एक एकड़ ज़मीन की रबी की फसल और खरीफ की फसल के ऊपर मिलने वाले किसान क्रेडिट कार्ड की जानकारी प्राप्त की है। अब आगे हम कुछ और फसल उसके बारे में भी आपको केसीसी लिमिट की जानकारी देंगे। औषधि, नस्ली और फसल की खेती पर केसीसी लोन। आलू की खेती के लिए आपको दस एक लाख तक का केसीसी लिमिट मिल सकता है। गन्ना की खेती के लिए आपको सतहत्तर हज़ार तीन सौ पचास, धान की खेती के लिए आपको पचास हज़ार पाँच सौ, पुदीना की खेती के लिए पच्चीस हज़ार और सफ़ेद मूंग मूसली की खेती के लिए आपको छब्बीस हज़ार छब्बीस हज़ार चार सौ ये कुछ है। और यहाँ पे सलवार की खेती के लिए छियानवे हज़ार और सत, सतवार की खेती है सॉरी मेथ मेथ के लिए चौंतीस हज़ार आठ सौ, काला मेथ के लिए पैंतीस हज़ार और अश्वगंधा के लिए पैंसठ हज़ार। ये आपको मिलने वाले केसीसी लिमिट है। नोट एक बार फिर से आपको हम बता देना चाहेंगे, जो लिमिट एक एकड़ ज़मीन पर उपयुक्त बताई गई फसल के लिए आपको की ज़मीन दो एकड़ होती है तो आप मिलने वाले लिमिट का दोगुना हो जाएगा। उदाहरण से समझते हैं, धान की खेती के लिए आपको पास दो एकड़ ज़मीन है तो आपको पचास हज़ार छः सौ सत्रह इंटू दो, एक लाख बारह हज़ार चौंतीस Kisan Credit Card Limit तहत मिल मिल सकता है। तो अब हम अपने प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड योजना और उस Kisan Credit Card Limit के बारे में जानकारी प्राप्त कर ली है। तो आपके मन में जो सवाल हैं वो हम दूर कर देते हैं। क्या सभी किसान पीएम किसान क्रेडिट कार्ड के लिए पात्र हैं? ऐसा नहीं है। अभी Kisan Credit Card योजना का पहला चरण शुरू किया गया है, जिसमें प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लाभार्थियों किसान जिनकी संख्या करीब 9.5 करोड़ है को Kisan Credit Card योजना के अंतर्गत लाभार्थी माना गया है। 9.5 करोड़ किसानों में से 6.6 करोड़ किसानों का पहले से किसान क्रेडिट कार्ड बना हुआ है, तो बचे हुए लगभग तीन करोड़ किसान ही Kisan Credit Card योजना का लाभ के लिए फिलहाल लाभार्थी हैं। क्या पीएम किसान के लाभार्थी को सीधा पीएम किसान क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ दे दिया जाएगा? ऐसा भी नहीं है। पीएम किसान का लाभार्थी होना आपके लिए बस एक बोनस पॉइंट है कि आपको किसान क्रेडिट कार्ड का लाभ दिया जाएगा, लेकिन Kisan Credit Card का लाभ पाने के लिए आपके Kisan Credit Card योजना के अंतर्गत अपना रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों माध्यम से करवानी होगी और उसके बाद में आवेदन करना ज़रूरी नहीं है। आपका आवेदन बैंक के द्वारा स्वीकार या अस्वीकार किया जा सकता है या फिर मान्य नहीं रखता, ये मान्य नहीं रखता, ये भी मान्य नहीं रखता। बैंकों के द्वारा आवेदन स्वीकार हो जाने के पश्चात ही आपको Kisan Credit Card योजना का लाभ दे दिया जाता है। तीसरा सवाल, मेरा पहले से किसान क्रेडिट कार्ड बना हुआ है, क्या मैं इसकी लिमिट बढ़ा सकता हूँ? जी हाँ, आ, अगर आपका पहले से किसान क्रेडिट कार्ड बना हुआ है तो आप आपके किसान क्रेडिट लिमिट को बढ़ा सकते हैं, लेकिन इसके तहत आपने आपको अपने कुछ दस्तावेज बैंक में जमा कराने होंगे। दस्तावेजों की मांग आपके लिमिट नए लिमिट के आधार पर तय होगी। मैं पहले से पीएम किसान योजना के लिए आवेदन नहीं कर पाया तो अभी मैं आवेदन कर सकता हूँ, घबराने की जरूरत ही नहीं है। अगर आपने पहले पीएम किसान के लिए आवेदन नहीं किया था तो अब तो आप अपने लेखपाल से संपर्क कर जल्द ही जल्द किसान सम्मान निधि योजना के तहत आवेदन कर, करवा ले। जैसा कि आपको आवेदन प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत हो जाता है, उसके बाद में आपको बैंकों से या ऑनलाइन के माध्यम से किसान क्रेडिट कार्ड का आवेदन कर सकते हैं। मेरे पास कम भूमि है, क्या मुझे भी किसान क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ दिया जाएगा? सीधी सी बात है, अगर आप प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत एक लाभार्थी हैं तो आपको किसान क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ ले सकते हैं। आपकी ज़मीन कम हो उससे कोई मतलब नहीं है, बैंक का लोन देने से मना नहीं कर सकता। बैंक आपको लोन देने से तब तक तब ही मना कर सकता है जब आपको लोन की जरूरत डेढ़ लाख से ज़्यादा हो, तब मना कर सकता है। मैं बकरी पालन करता हूँ, क्या मुझे भी किसान क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ दिया जाएगा? जी हाँ, अगर आपके बकरी पालन या दूध डेयरी का काम करते हो या फिर सुअर का पालन करते हो तो आपको ज़्यादा लाभ मिलने वाला है। पहले आप किसान क्रेडिट कार्ड योजना का भी लाभ ले सकते हैं, अन्यथा आप पशु पालन पशु किसान क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ ले सकते हैं। तो पशु किसान क्रेडिट कार्ड में जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वहाँ से जाके उस वीडियो को देख लें और उसमें भी आप बहुत सारा एक लाख साठ हज़ार तक लोन ले सकते हैं। आवेदन करने कितने दिनों के भीतर ही मुझे किसान क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा? अगर आप आवेदन बैंक में जाकर करते हो तो बैंक आवेदन फॉर्म को बैंक के स्वीकार द्वारा स्वीकार कर, कर लिया जाता है, तो मात्र चौदह दिनों के भीतर आपको किसान क्रेडिट कार्ड का बनकर आ जाएगा। क्या किसान क्रेडिट कार्ड बनवाने के लिए कोई चार्ज भी देना पड़ता है? यह निर्भर करता है कि अगर आप बैंक के द्वारा ऑफलाइन आवेदन कैसे से अप्लाई करते हो तो इसकी कोई आपको चार्ज नहीं देना होता। अगर आप नज़दीकी common service centre online KCC form के लिए आवेदन करते हो तो आपको तीस रुपये चार्ज देना होता है। क्या पीएम किसान का लाभार्थी होना जरूरी है किसान क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ लेने के लिए? हाँ जी, जी हाँ, प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ लेने के लिए आप प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभार्थी होना अति आवश्यक है। तो ये था हमारा वीडियो, कंप्लीटली वीडियो मैंने आपको समझा दिया। फिर भी आपका कोई कमेंट रह गया हो, कोई भी सवाल रह गया हो तो डिस्क्रिप्शन में उनका सवाल दिए हुए हैं, उन्हीं में से ये वीडियो बनाया गया है। बाकी अगर कोई सवाल रह गया तो मुझे आप कमेंट कर सकते हो और हमारे व्हाट्सअप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो और मुझे पर्सनली आप व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हो अगर आपके कोई भी दिक्कत हो पीएम किसान से रिलेटेड। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो थोड़ा लंबा था लेकिन वीडियो में मैंने ए टू जेड पूरी प्रोसेस यहाँ पे रख दी है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दे दी है, कंप्लीटली वीडियो आपको बता दिया है। किसान भाइयों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनकी हेल्प हो सके और किसी को अलग अलग चक्कर काटने की जरूरत ही ना पड़े। तो मैंने आपको कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन दे दी है। अगर फिर भी आपका कोई सवाल हो तो मुझे कमेंट करें। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना, किस स्टेट से वीडियो देख रहे हैं ये भी बताना। तो जय हिंद, जय भारत। नेक्स्ट वीडियो आ रहा है अपना नई स्कीम के साथ, तो चलिए देखते हैं।